नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका रीजनिंग विद MCV। तो आज का टॉपिक अपना डाइस है। तो गाइस डाइस स्टार्ट करते हैं डायरेक्ट। जो अपना डाइस होता है उसमें सिक्स फेसेस होते हैं, आपको पता होता है। फर्स्ट तो आपको ये पता होना चाहिए छः फेस होते हैं उसमें, वो तो सभी को पता होता है सिक्स फेसेस होते हैं, one two three four five six. और जो स्टैंडर्ड डाइस की बात करें, जैसे हम लूडो खेलते हैं उसमें स्टैंडर्ड डाइस आता है। स्टैंडर्ड डाइस कैसे पता करते हैं हम? उसमें स्टैंडर्ड डाइस का हमें पता करने के लिए उनके अपोजिट जो होते हैं नंबर, उनका सम सेवन होना चाहिए। जैसे one plus six seven, two plus five equal to seven और three plus four equal to seven. ये अपोजिट होंगे हमेशा। किस में होंगे अपोजिट? स्टैंडर्ड डाइस में। स्टैंडर्ड डाइस की ये पहचान होती है, जो अपोजिट होंगे वो सेवन होंगे। और जो हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं वो स्टैंडर्ड नहीं होते, मोस्टली मोस्टली अननोन होते हैं, जो खुद बनाए होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं rule number one. Rule number one हमें यहाँ से ये पता चलता है, जब एक संख्या हो, मान लो एक संख्या है दोनों पासों में, और पहले एक स्टेटमेंट लिख देता हूँ आपके लिए, आसानी होगी। जब एक संख्या दोनों अपने जो डाइस है, दो पासे हैं, पासों में समान हो, ठीक है, दोनों पासों में समान हो संख्या, चाहे वो तीन हो चाहे चार हो, समान होनी चाहिए, और दोनों सेम बॉक्स में हो, सेम बॉक्स में हो, तो क्या रूल लगता है तो बताते हैं आपको। ये देखो दो डाइस बनाते हैं पहले, ये हमारे दो डाइस आ गए। ड्राइंग ऐसी है, थोड़ा एडजस्ट कर लेना। तो थ्री ले लेते हैं, वन ले लेते हैं, फोर ले लेते हैं, इसमें थ्री सिक्स फाइव। तो आपको जैसे दिख रहा है दो संख्या है, दोनों समान है, थ्री थ्री, और सेम बॉक्स में है, इसमें भी और इसमें भी। तो इस क्वेश्चन में पूछा जाए कि वन के अपोजिट का है, तो दोनों पासों में जो समान है उसे छोड़ देंगे, और जो बच गए हैं बॉक्स, जैसे इस डाइस में ऊपर वाले बॉक्स में वन है, तो इधर वाले ऊपर ऊपर इस डाइस में ऊपर वाले बॉक्स में क्या है, फाइव, तो वन फाइव के अपोजिट हो जाता है। और इधर वाले में फोर है और इधर वाले सेम बॉक्स में सिक्स है, तो ये सिक्स के अपोजिट हो जाता है। और बचा थ्री, थ्री के अलावा इसमें क्या नहीं दिख रहा आपको, और इन दोनों डाइसों में क्या नहीं दिख रहा है, टू नहीं दिख रहा, तो थ्री टू के अपोजिट है। तो देखो standard dice one plus six seven होता है, ठीक है, अपोजिट का सम सेवन होता है। इसमें तो अपोजिट का सम सेवन नहीं है, तो ये स्टैंडर्ड डाइस नहीं है, और एग्जाम में यही ऐसे ही डाइस पूछे जाते हैं। तो रूल नंबर टू यहाँ से निकल के आता है। अब जब एक संख्या दोनों पासों में समान हो हो सॉरी हो और अलग अलग बॉक्स में हो। अब दोनों रूल में अंतर क्या है? समान हो तो ठीक है, उसमें सेम बॉक्स में, इसमें अलग बॉक्स में आगे। जैसे अब सेकंड दो डाइस बनाते हैं, ये अपने दो डाइस आगे, और इसमें हम लेते हैं थ्री वन फाइव और फोर फाइव सिक्स। तो इसमें सम्मान दिख रहा है आपको फाइव है दोनों बॉक्सों में, मतलब दोनों डाइसों में, और वो अलग अलग बॉक्सेस में है। ठीक है दोस्तों, अलग अलग बॉक्सेस में है, कोई नहीं। तो जैसे हम इसी बॉक्स को, मतलब इसी डाइस को लेते हैं पहले, तो फाइव को या तो क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज घुमाओ। हम इसको क्लॉकवाइज ले जाते हैं तो फाइव के बाद थ्री है और थ्री के बाद वन है। तो ऐसे ही हम इसको यहाँ लिखते हैं फाइव थ्री वन। तो सेकंड डाइस की तरफ जाएंगे, इसमें भी जैसे इस बॉक्स में हमें क्लॉकवाइज घुमाया तो इसमें भी हम क्लॉकवाइज लेके चलेंगे। इसमें एंटी क्लॉकवाइज ले गए तो इसमें भी एंटी क्लॉकवाइज। तो क्लॉकवाइज लेके जाएंगे फाइव, फाइव के बाद क्या है सिक्स, और सिक्स के बाद फोर। तो गाइस सिक्स थ्री के अपोजिट है, फोर वन के, और फाइव के अपोजिट बच गया टू। ये यहाँ से आया सेकंड रूल निकल के। दोनों रूलों का अंतर समझ लो। जब एक संख्या दोनों पासों में समान हो और सेम बॉक्स में हो तो जोन सा बॉक्स बच गए हैं वो उसके अपोजिट होते हैं, और जब बॉक्स अलग अलग हो तो क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज लेके चलो जो कॉमन है संख्या उसको। और रूल नंबर थ्री आता है अब इसमें, जो फाइनल रूल है इसमें, जब दो संख्या जब दो संख्या दोनों पासों में समान हो तो बची हुई दो संख्या एक दूसरे के अपोजिट होगी। जैसे कि ये हमारे डाइस आए निकल के, बहुत गंदी हैंड राइटिंग है गाइस।
एडजस्ट करो, थ्री टू फाइव और फाइव थ्री सिक्स। अब रूल नंबर थर्ड देखो, जब दोनों संख्या, दो संख्या दोनों पासों में समान हो, जैसे इसमें थ्री कॉमन है दोनों में है और फाइव कॉमन है, और जो बच गई है अब टू बच गई है, वो टू सिक्स के अपोजिट होती है। ये अपना थर्ड रूल है। ऐसा क्वेश्चन आएगा जब दोनों संख्या समान हो दोनों बॉक्सों में, तो सिर्फ जो बचा है उसकी पूछेंगे, और जो दोनों बच गए वो एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। ये आपका डाइस चैप्टर कंप्लीट इस तरह। तो ये तीन रूल है, इन तीन रूलों को देखो और क्वेश्चन अटैम्प्ट करो, आपके क्वेश्चन सारे सोल्व हो जाएंगे। कोई प्रॉब्लम हो तो बताओ। Thank you.